omshanti. आज के इस सायंकालीन सत्र में हमारे बीच में आए हैं आदरणीय राजयोगिनी गीता दीदी जी। हम एक हाथ हिलाकर आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। जिस अहमदाबाद की धरनी के लिए बाबा कहते हैं ये तो मधुबन का कमरा है, आवाज़ दो और पहुंच जाते हैं। ऐसी अहमदाबाद की धरनी से पालड़ी में आपने 1967 में ज्ञान प्राप्त किया और फिर जब आप पहली बार मधुबन में आए तो सात कन्याओं का ग्रुप आया, जिस सात कन्याओं में से आप सबसे छोटी कन्या थी। और बाबा छोटे के लिए क्या कहते हैं? छोटे तो सुभान अल्लाह होते हैं, है ना। और फिर दीदी ने वहाँ पर दमयंती दीदी के साथ जूनागढ़ में सेवाएं दी, ज़्यादातर वहाँ पे, लेकिन कुछ समय फिर बड़ौदा में भी रहे। और फिर 1972 से पोरबंदर में आप निमित्त बनाए गए वहाँ की सेवाओं के लिए। और तब से लेकर आज दिन तक दीदी वहाँ पर सेवाओं का विस्तार कर रहे हैं। आपके अंडर में और भी दस सेंटर हैं। और चूँकि पोरबंदर टूरिस्ट प्लेस भी है तो साल भर टूरिस्ट भी आते हैं, तो अपने बाबा के घर में बाबा के बच्चे भी उस टूरिस्ट प्लेस को देखना चाहते हैं। तो साल भर दीदी के पास रौनक बनी रहती है, जिसको बाबा कहते हैं जिनके घर में मेहमान होते हैं वो बहुत ही भाग्यशाली होते हैं। तो दीदी के पास तो एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, साल के पूरे तीन सौ पैंसठ दिन मेहमान होते हैं। तो बहुत बहुत भाग्यशाली है, बहुत बहुत दुआएं कमाई है दीदी ने। और साथ साथ जो बाबा के अव्यक्त होने के बाद कन्याओं की ट्रेनिंग हुई पहली बार, जिससे टीचर बनते थे, बाबा तैयार करते थे कन्याओं को टीचर के रूप में, तो वो सेकंड ट्रेनिंग में आप आए। पहली ट्रेनिंग में हमने बताया ना शीलू बहन आदि निकले हैं, और ये दूसरी ट्रेनिंग से आप निकले हैं, टीचर बने हैं, जिसके लिए बाबा कई बार कहते हैं टीचरों को, ये तो मेरे कौन है, गुरु भाई है, है ना। और अभी अभी थोड़े दिन पहले ही हम सब ने क्या मनाई थी, गुरु पूर्णिमा, कि जिस दिन हम क्या करते हैं, अपने गुरुओं के प्रति जो उनसे हमने सीखा है उनका सम्मान व्यक्त करने के लिए हम गुरुओं का नमन वंदन करते हैं। तो बहुत भाग्यशाली है पोरबंदर वाले जिनको ऐसे गुरु मिले हैं, हाँ, जिनको स्वयं क्या कहते हैं भगवान, ये हमारे गुरु भाई हैं। और जिनके जीवन में अंतर्मुखता का गुण एक नेचुरल गुण के रूप में है। तो Antarmukhi Sada Sukhi इस पर अगर कोई प्रकाश अच्छी से डाल सकता है तो कौन, जो अपने जीवन में उसको धारण करता है। तो ऐसा सुंदर विषय आज दीदी अपने अनुभव के आधार से बताएंगी कि antarmukhi Sada Sukhi कैसे रहता है। आदरणीय दीदी जी, और दीदी जी शुरू करें उससे पहले एक अनाउंसमेंट कि जैसे आपको बताया साढ़े सात बजे आप सभी को बाबा के घर से याद सौगात मिलेगी। तो याद सौगात के समय आपका बैच जरूर पहना हुआ चाहिए जो भट्टी का मिला है, क्योंकि फिर पहचानना मुश्किल होता है, क्योंकि क्लास में तो क्लास के आकर्षण में जो फ्री है वो भी आ जाते हैं सुनने के लिए। इसलिए पहचान के लिए ये ज़रूर पहना हुआ हो, और जिसको न भी पहना हुआ हो वो जाएंगे क्लास के बाद और लेकर आएंगे और पहनकर फिर बैठेंगे। तो अभी हम सुनते हैं दीदी जी से।
omshanti. आज सुबह सुबह में मुरली क्लास के बाद हम सभी को स्वमान दिया गया था। आप सभी को याद होगा, शांत स्वरूप आत्मा हूँ। साथ साथ डायरेक्शन भी मिला कि आज सभी को क्या करना है, मौन में रहना है। और बाबा भी मुरली में हम सभी को यही सिखलाते और बार बार कहते हैं, साइलेंस की शक्ति, मौन की शक्ति। तो कहा जाता है antarmukhi Sada Sukhi. तो अंतर्मुखी माना अंदर रही हुई जो आत्मा है, उस आत्मा का हमें बार बार दर्शन करना है। और बाबा भी कहते हैं कि जितना शांत में रहने से काम कर सकते हैं, उतना बोलने से काम नहीं होता है। बाबा ने एक बार मुरली में कहा था कि जितना शांति में डबल काम होता है, चुप रहने से डबल काम और बोलने से काम इतना नहीं होता है, क्योंकि मुख चलता है तो हाथ स्टॉप बंद हो जाता है। इसीलिए बाबा हम बच्चों को बार बार कहते हैं, अंतर्मुखता में रहो।
आत्मा का दर्शन बाबा क्या कहते हैं और सारे दिन में हम देखो क्या करते हैं। इसीलिए बाबा बच्चों को कहते हैं कि क्या करो, मुरली का सुन करके मनन करो, मनन करके अभ्यास करो, और अभ्यास से फिर क्या होती, अनुभूति होती है। तो अंतरात्मा का दर्शन क्या बाबा ने कहा और सारे दिन में हम मनसा वाचा कर्मणा सबन संपर्क में क्या कर रहे हैं। बाबा कहते उस प्रमाण प्रैक्टिकल जीवन में स्वरूप में हम लाते हैं या नहीं। मौन रहेंगे तो यह अभ्यास हमारा बढ़ता जाता है। और बाबा कहते अंतर्मुक्ता मना अंडरग्राउंड चले जाओ। अंडरग्राउंड जाने से बाबा कहते कई सारी शक्तियाँ हमारे जीवन में देखो हम अनुभव में ला सकते हैं, क्योंकि कहा जाता है साइलेंस is gold. शांति को, अंतर्मुक्ता को सोने के साथ तुलना देखो की गई है। तो बाबा कहते हैं शांति में रहने से कई हमारी शक्तियाँ देखो अनुभव तो क्या लेकिन बढ़ती जाती है। इसीलिए हाँ कहते हैं ना मौन में रहो। आज कहा गया ना सभी ने क्या अटेंशन रखा, हाँ कि नहीं रहा ही होगा, मुझे ऐसे लगता है। तो बाबा कहते हैं बोलने में बहुत शक्ति जाती है, बहुत शक्ति का यूज़ होता है। इसीलिए कहा जाता है एक घंटा बोलो तो सात माइल तक हमने चला, सात माइल वॉकिंग किया, इतना बोलने में शक्ति देखो हमारी खर्च होती है। इसीलिए बाबा कहते हाँ, और बाबा ने टाइटल भी दिया है। कौन से टाइटल दिए हैं? तुम शांति देवता हो, शांति देवी हो, शांति के चुंबक हो, शांति स्थापन करने और तुम बच्चे निमित्त हो, कहते हैं ना बाबा। इतने सारे टाइटल बाबा ने हम बच्चों को दिया है। तो अंतर्मुख सारे दिन में का जितना काम हो उतना ही हम बोले।
जास्ती बोल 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 करते तो हमारी शक्ति क्या होती, उसमें ही खर्च होती। और क्या बोला, किसको क्या कहा, हाँ, यह हमें पता भी नहीं चलता है। हाँ, और बोल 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 करते तो सामने वाला सुनने वाला क्या समझता है कि यह कब बंद हो। अभी कईयों को आदत होती है बहुत बातें करने की, बहुत बोलने की। तो बाबा कहते सारे संसार समाचार बाहियात बातों में हम मन लगाते या बोलते रहते तो क्या होगा बताओ, अंतरात्मा का दर्शन कर सकेंगे। और बहुत बोलने से तो बाबा मुरली में हम बच्चों को बार बार कहता है, सिखाता है कि मुख से कभी देखो कुवचन, दुखदाई शब्द, रफ डफ बोलना यह भी हो जाता, कोई को टोंट मारना होता है कि नहीं। और बाबा कहते बहुत बोलने से क्या होता है, राह देखते हैं कोई यह कब बंद हो। बाबा हम बच्चों को सिखलाते हैं कि आप बच्चे ब्रह्मावत्स हो, तो ब्रह्मावत्स को वाक्य नहीं होना चाहिए, लेकिन महावाक्य होना चाहिए। इतना कम बोले, जरूरत जहाँ हो, ताकि कोई उत्सुक हो कि यह कब बोले और हम उनकी वाणी सुने, यह कब बोले और हम इनका आवाज़ सुने। और अनुभव भी कहता है कि जितना अंडरग्राउंड चले जाए उतना हमारी, क्योंकि कहा गया है शांति की शक्ति, साइलेंस शक्ति, शक्ति के साथ देखो तुलना की गई है। तो जितना शांत रहे तो क्या होगा हमारे में कई सारी शक्तियाँ देखो बढ़ती जाएंगी। और आजकल तो बाबा कहते हैं बच्चे जहाँ कहीं भी कोई भी स्थान पर आप रहे हुए हो, चाहे बल घर में हो, सेवा केंद्र पर हो, अपने दुकान पर हो, अपनी ऑफिस में हो, तो आसपास का वायुमंडल बिल्कुल वातावरण शांतमय होना चाहिए।
ताकि कोई अंदर आए और अनुभव करे कि यहाँ तो इतनी सारी शांति, परम शांति कहाँ से है। हमारे अपने मोहिनी बहन को आपने देखा होगा दादी के साथ साथ, हाँ, कईयों ने देखा होगा, कईयों ने ना भी देखा होगा। हाँ, तो वो पोरबंदर में आई, कई बार आई दादी के साथ, चार पांच बार दादी पोरबंदर में आए थे, प्रकाशमणि दादी, उनके साथ मोहिनी बहन हाँ होते ही तो कहा, दो तीन बार आई, दो तीन बार कहा कि यहाँ पाँव रखने से, यहाँ रहने से बड़ी शांति का अनुभव होता है। तो बाबा हम बच्चों को सिखलाते हैं, जहाँ कहीं रहते हो वहाँ आसपास का वायुमंडल कोई भी स्थान पर है तो आसपास का वायुमंडल एकदम शांति का वातावरण हम बना करके रखें। अब शांति का वातावरण कब बना करके रख सकेंगे? जब हम अंदर से शांत होंगे। और वो शांति हमारी गमगीनी वाली शांति नहीं है। कई बार होता है ना, कोई परिस्थिति आई, कोई समस्या आई, कोई बात बन गई, कोई ने कुछ हमें कह दिया, चलो तो क्या होता है, हम चेहरा हमारा शांत लगता है, शांत हो जाता है, परंतु अंदर से क्या होता है, बड़ी हलचल, बड़ी अशांति, ओहो इसने मुझे ऐसे बोल दिया, कह दिया। लेकिन ये अंतर्मुखता माना, ये शांति माना, क्या कहेंगे, गमगीनी नहीं, लेकिन हमारी ये शांति खुशी वाली शांति है। शांत में रहने से हमारी अंदर की खुशी, आत्मिक खुशी बढ़ती जाती है। और हमारी प्रकाशमणि दादी ने एक बार कहा था, अंतर्मुखता माना क्या? क्या होठ चुप, बोले ही नहीं। कारोबार है तो थोड़ा बहुत बोलना भी पड़ता है, बोलना पड़ता है कि नहीं? कोई को कुछ कहना है तो कैसे, या कोई इशारों की दुनिया नहीं है और इशारे समझ भी ना सके कोई, तो थोड़ा बहुत तो कारोबार के लिए बोलना भी पड़ता है। लेकिन बाबा कहते हैं ऐसे मौन माना यह न समझ ले जैसे दुनिया वाले मौन करते हैं। सारा दिन क्या करते हैं, होठ चुप, बोलते नहीं है, मौन व्रत है। ऐसा हमारा जड़ता पूर्वक का मौन व्रत नहीं है।
लेकिन फिर अलबेला भी नहीं बनना है कि भाई हमारा जड़ता पूर्वक का मौन नहीं है तो अलबेले हो जाए, बोल बोल करते हैं, करते रहे। बाबा तो कई बार कहते हैं, जहाँ हजार शब्द बोलने पड़ते हैं वहाँ सौ शब्दों में काम पूरा करो। जहाँ सौ शब्द बोलना पड़ता है वहाँ मात्र दस शब्द में काम पूरा करो। और जहाँ दस शब्द प्रयोग करना पड़ता है वहाँ एक शब्द से काम पूरा हो जाए तो कर दो। तो उन लोगों ने तो जड़ता पूर्वक मौन व्रत रख दिया, लेकिन हमारा मौन कैसा है? जहाँ कारोबार है वहाँ बोलना भी पड़ता है, बातचीत करनी पड़ती है। लेकिन बाबा कहते हैं, कौन सी बात कहते कि मन, हाँ, मुख का मौन सिर्फ नहीं, लेकिन मन का मौन होना चाहिए। मन भी हमारा शांत रहे। जैसे नहीं कहते हैं कोई बात बन जाती, हलचल में मन आ जाता, या तो मन एकदम, कईयों का मन ऐसे होता है, छोटी छोटी बातों में, थोड़ी थोड़ी बातों में मन एकदम चलने लग पड़ता है। लेकिन बाबा हमें अभ्यास कराते हैं, कोई भी बात सामने आए, कैसी भी बात आवे, लेकिन हमारा मन चलने लग ना पड़े। प्रकाशमणि दादी कहती थी, सिखाती थी कि देखो हमारा मन तो छोटी छोटी बातों में चलने लगता है, लेकिन दादी हमेशा अपना अनुभव सुनाती तो कहती थी मेरे सिर पर यहाँ बर्फ रखा हुआ है, माना देखो मन एकदम शांत। हमारे पास दो रहते, पांच रहते हैं तो पांच बातें आती, लेकिन दादी तो बहुत बड़ा यज्ञ चलाती तो कई प्रश्न आते होंगे, कई बातें सामने आती होंगी, लेकिन दादी एकदम हलचल में आए, मन उग्र हो जाए या तो मन चलने लग पड़े, तो ऐसा नहीं। मगज में दादी कहती थी एकदम बर्फ का टुकड़ा रखा हुआ है। तो कहने का भाव है मन शांत रहे और उसमें भी शुद्ध संकल्प, श्रेष्ठ संकल्प, ज्ञान के संकल्प कहेंगे। ये जो है शुभ भावना, शुभ कामना, बाबा हम बच्चों को कहते हैं आपके सामने कैसी भी आत्मा हो, कड़े संस्कार वाली आत्मा हो, या तो ऐसी वैसी तमो प्रधान आत्मा हो, उनको देख करके हमारे मन में और और विचार आए। जैसे बाबा कहते हैं विचार चलता है ना कई बार, यह तो सुधरता ही नहीं है। ये कोई ब्राह्मण है, लेकिन बाबा कहते हर एक का क्या है, अपना अपना पार्ट है। तो हर एक का अपना अपना पार्ट है तो वही बजेगा कि नहीं? और हम हलचल में आ जाए उनके पार्ट को देखकर तो हमारा मन का मौन, अंतर्मुखता रही नहीं, मन चलने लग पड़ा तो शक्तियाँ भी क्या होती उसके पीछे बहुत सारी खर्च होती रहती है। तो दादी कहती है हमेशा कि मन, मुख का मौन, साथ में मन का भी मौन, और मन के मौन के लिए सारा दिन कोई आत्मा को हम ना देखें। नहीं तो बाबा कहते हैं आपके दूर देखने के चश्मे बड़े पावरफुल है, और अपने आप को देखने के नजीक के चश्मे, नजीक की नज़र एकदम कमज़ोर है। हमें कोई को देखना ही नहीं है सारा दिन, देखेंगे नहीं तो अंदर में क्या होगा। बाबा कहते जो भी आप ज्ञान रत्न सुनते हो उस ज्ञान रत्नों को अंदर से क्या करो आप, खेलते रहो। यानी जैसा समय, जैसी परिस्थिति, जैसी व्यक्ति, जैसी बात, तो ज्ञान रत्न को एकदम क्या करो, प्रयोग में लाओ, अभ्यास करो, काम में लाओ। बाबा कई बार कहते हैं ज्ञान का मंथन करने से, ज्ञान का ज्ञान रत्न से खेलने से, प्रयोग में लाने से ज्ञान क्या बन जाता है, शक्ति का रूप धारण करता है। ज्ञान एक हमारे लिए शस्त्र बन जाता है और उस शस्त्र से, उस शक्ति से हम कोई भी परिस्थिति, कोई भी समस्या, कोई भी बात को हम अपने आप फेस कर सकते हैं। हम अपने आप अपना टीचर बन करके उस बात को वहीं क्या कर सकते, ख़त्म कर सकते। हमें कोई की मदद लेनी नहीं पड़ती कि कोई हमें समझाए।
हाँ, तब हम समझे नहीं तो बाबा कहते उनके मार्क्स बढ़ जाएंगे और आपके मार्क्स कम हो जाएंगे। और हम अपने आप देखो ज्ञान रत्नों को प्रयोग में लाने से, यूज़ करने से हमारे अंदर हाँ सच्ची समझ शक्ति के रूप में आ जाती, तो हम कोई भी बात को अपने आप देखो फेस कर सकते, सामना कर सकते। क्योंकि बाबा कहते हैं कि आपकी फील्ड में क्या है, सेवा तो है ही, लेकिन सेवा के साथ क्या है, माया भी है। और कई प्रकार की कई रूप से माया देखो कहीं से भी हमारी सामने हजारों रूप लेकर के आती है, कोई भी रूप लेकर के आती है, तो उसका सामना और सारा दिन आप सभी भी अनुभव करते होंगे कि कोई न कोई रूप में ऊंचाई नीचाई, कोई भी प्रकार की कोई भी रूप से माया तो देखो आती है, हमारी परीक्षा लेने आती है, कितने हमारे गुण बड़े हैं, कितनी हमारी शक्तियाँ अंदर से बढ़ी है। इसीलिए वह पर, परीक्षा हो ही नहीं तो आगे नंबर आगे क्लास हम कैसे ले सकते। इसीलिए बाबा हम बच्चों को कहते हैं कि ज्ञान रत्न को प्रयोग में लाओ तो शक्ति का रूप, शस्त्र का रूप और माया से सामना करके विजयी बन सकते हो। तो मन का मौन, मुख का मौन, फिर दादी ने कहा कानों का भी मौन। हम पर चिंतन कोई करे और सुनते रहे सुनते रहे तो क्या होगा बताओ। हाँ, व्यर्थ हमारे अंदर आता जाता है और व्यर्थ आने से क्या होगा, बाबा से योग लगेगा, मन शांत रहेगा कि वही व्यक्ति सामने आएगा। हाँ, इसीलिए बाबा कहते कान का भी मौन। उसमें भी बाबा ने एक अंडरलाइन कराई थी कि अगर कोई आकर पर चिंतन करता है और हम हाँ हाँ करते रहते, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, क्या फिर एक्शन लिया गया कि नहीं। अरे हमें क्या है, हाँ हम कोई जज है, वकील है, हमें निर्णय करना है। हाँ, कोई की बात ऐसी वैसी देखते भी है जिसे यज्ञ की डी सर्विस हो तो हम ऊपर एक बार सच्ची बात बता दे, बस एक बार। फिर उन्होंने निर्णय क्या लिया, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो हमें सोचने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। क्योंकि बाबा हम बच्चों को कहते हैं ऐसे करेंगे हाँ हाँ तो पर चिंतन वाला का तो पाप बनता ही है, लेकिन हमारा हाँ हाँ करने से हमारा भी साथ में पाप बढ़ता जाता है। इसीलिए कान का भी मौन और साथ साथ आँखों का भी मौन होना चाहिए। आँखों का मौन माना आँखों को ऑर्डर करे, जो नहीं देखना है वह देखे ही नहीं। आँखें हमारी ऑर्डर मानती है, मन हमारा ऑर्डर मानता है, कान हमारा ऑर्डर मानता है। और पांचवा मौन संग दोष का मौन। हमारे से जो बड़े हैं उन्हों को हम देखते रहे, हमारे से जो आगे है उनको देखते रहे। और बाबा तो वो भी ऊंची बात करते हैं, सी फादर सी मदर, मात पिता को देखते रहो, मात पिता को फॉलो करो, कहते हैं ना। हाँ, तो संग दोष भी हमें देखो कैसा संग मिलता है। ऊपर वालों को देखे, नीचे हमारे से जो पीछे है, पीछे वालों को देखना ही नहीं है। तो पांच प्रकार का मौन हम जब अंदर से दिल से करेंगे तब देखो क्या होगा, सदा सुख का अनुभव करते रहेंगे। हम यहाँ क्यों आए हैं? ईश्वरीय ज्ञान मार्ग में भला हम क्यों आए हैं? अपने लिए आए हैं, दूसरों के लिए नहीं आए हैं। हाँ, दूसरों का कल्याण जरूर करना है। बाबा भी कहते हैं दूसरों को परिचय दो, सेवा करो। वो भी बाबा ने हमें सेवा एक मनोरंजन के रूप में दिया है। भविष्य भाग्य बनाने के लिए देखो दिया है। बाकी करता कराता कौन है? बाबा ही कराता है। लेकिन मैं कर रहा हूँ, मैं कर रही हूँ, मुझे ही आता है, मैं ही प्लानिंग बुद्धि हूँ। दी अभिमान आज कहा ना, आत्मस्वरूप आत्म अभिमानी बनने का, बनने के लिए समझो कोई मासी का घर आज की मुरली में था, कोई मासी का घर नहीं है। आत्म अभिमानी बनना, आत्मस्वरूप में स्थित होना।
शांति हमारा स्वधर्म है, शांत स्वरूप आत्मा हूँ, तो शांति हमारा स्वधर्म है। स्वदेश भी शांति धाम और शांति का सागर शिव बाबा। तो जबकि शांत स्वरूप हमारा स्वधर्म भी हमारा शांत स्वरूप, शांति देश के हम रहवासी हैं सभी, और शांति सागर बाप की संतान है। वो हमारे में कितनी शांति होनी चाहिए बताओ, कितनी शांति होनी चाहिए। चंद्रमणि दादी जब थे, हाँ, वरदान के रूप में उनके शब्द निकले। मैं जा रही थी क्लास में से मधुबन में ही, और वो भी omshanti भवन में, हाँ, यहाँ जो बना हुआ है ना, तो omshanti भवन में जा रही थी और दादी पसार हुए मेरे बाजू में से, तो मेरे सिर पर हाथ रखकर कहा, बहुत छोटी थी मैं, अभी ट्रेनिंग लिया था और बस थोड़े ही समय में एक दो साल के बाद यहाँ आए थे बाबा से मिलने। दादी जी ने क्लास पूरा किया। चंद्रमणि दादी को आपने देखा नहीं होगा कोई ने। हाँ, बाबा ब्रह्मा बाबा उनको कहते थे शेरे पंजाब, बहुत शक्तिशाली थे, बहुत शक्तिशाली। हाँ, उन्होंने बहुत सारे अनुभव सुने हैं हम सभी ने। तो मेरे सिर पर हाथ रखकर कहा, Antarmukhi Sada Sukhi. कुछ अनुभव हुआ होगा हाँ सभा में से। और जब हमारी ट्रेनिंग चली, अव्यक्त बाप साकार ब्रह्मा बाप के जाने के बाद बाबा को बहुत इच्छा थी कुमारियों की ट्रेनिंग चले, लेकिन साकार बाबा के जाने के बाद संकल्प दादी ने पूरा किया। जो सेवेंटी में पहली पहली भट्टी चली दो मास की, कितनी? दो मास की ट्रेनिंग चली। और वह भी कहाँ पता है? हम जो अभी ठहरे हैं सामने शांति स्तंभ के सामने, ट्रेनिंग सेंटर कहा जाता है, ट्रेनिंग सेंटर। उसमें ऊपर एक कमरा था जिसमें कमरे तो छोटे हैं, तीस कुमारियां बस। कितनी बैठ सकती थी? तीस कुमारियां। तो पहली ट्रेनिंग चली दो मास की, दूसरी ट्रेनिंग चली एक मास की, और उस एक मास की ट्रेनिंग में हम सभी थे, छोटे छोटे थे, पढ़ाई पढ़ करके पूरा किया।
तो स्कूल कॉलेज की कुमारियाँ थी और उसमें हमारी ये चंद्रिका बहन, वेदांती बहन, पूर्णिमा बहन थी, सीलू बहन भी साथ में ही थे, आशा बहन थी। हम तीस कुमारियाँ और तीस ही कुमारियाँ ब्रह्मा कुमारी बन गई। कितने हैंड्स मिल गए बाबा को, कितने हैंड्स मिल गए? तीस कुमारियाँ एकदम घर से आई, ट्रेनिंग लिया और बस सभी के सभी सेवा केंद्र पर गए, कोई घर पर देखो गए नहीं। तो उस समय हमारी चंद्रमणि दादी हमारे टीचर थे, कुंज दादी, दादियों को तो आप सभी ने देखा नहीं होगा, लेकिन अनुभव तो क्लासेस में सुन ही रहे हैं हम सभी। तो चंद्रमणि दादी थी, प्रकाशमणि दादी, कुंज दादी, ट्रेनिंग, हाँ, नलिनी दीदी थे। ऐसे ऐसे हमारी ट्रेनिंग एक मास तक चली और सभी कुमारियाँ तब देखो, हाँ, ये वरदान मिला हुआ था, Antarmukhi Sada Sukhi. तो ऐसे आप कहीं कहते हैं, आज जैसे मौन रखने के लिए कहा न, तो कई बार ऐसे हम भट्टियाँ करते रहते करते रहते सेवा केंद्र पर, एक दिन की दो दिन की, तो कहा जाता है कि आपको मौन रहना है। तो कोई को बहुत बोलने की आदत होती है ना, बोल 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 करते रहते करते रहते हैं। तो कोई कोई क्या कहते, ओहो आज तो हेडेक हो गया, बोलने ही नहीं मिला ना, हेडेक हो गया, सुना है हमने कानों से, हाँ आज तो हम बोर हो गए। लेकिन बाबा कहते हैं हमारी शांति, हमारा मौन, उसमें खुशी समाई हुई है। साइलेंस शक्ति, मौन की शक्ति कहा गया है। तो हम बोर हो जाए, हेडेक हो जाए, हाँ ये तो क्या है, बहुत विपरीत है ना कि नहीं। तो इसीलिए बाबा हम बच्चों को कहते हैं अंदर से जो शांत रहना जानते हैं ना, मन चलता ही नहीं है जिसका कोई भी बात में। एक बार अव्यक्त मुरली में बाबा ने कहा था, एक भाई ने पूछा, हाँ अमृत वेले योग करता हूँ, भोजन शुद्ध खाता हूँ, रोज मुरली भी सुनता हूँ, रोज मिस नहीं करता हूँ, लेकिन फिर भी अंदर से शांति नहीं है। अब अमृत वेले का योग, शुद्ध भोजन और फिर मुरली सुनना और कहे अंदर का सुख, अंदर की शांति नहीं। तो अव्यक्त मुरली में बाबा ने कहा था, बुद्धि समर्पण नहीं करके चल रहे हैं। रुपया समर्पण करना सहज है, रुपया समर्पण करना सहज है, लेकिन बुद्धि समर्पण करके चलना सहज नहीं है, बहुत डिफिकल्ट है। तो कोई ने पूछा बाबा से कि बाबा बुद्धि समर्पण कर दे, बुद्धि चलाए नहीं तो बुद्धि तो फिर डेड हो जाएंगी, कुछ काम ही नहीं करेंगी। तो बाबा ने कहा ऐसी बात नहीं है, बुद्धि नहीं चलानी है ऐसे नहीं, लेकिन बुद्धि को समर्पित करके हमें चलना है। हमें हमने विचार दिया बड़ों को, विचार दे करके फिर बाबा हम बच्चों को कहते हैं बालक सो मालिक, मालिक सो बालक बन जाओ। यह बैलेंस हमें आना चाहिए, बालक और मालिक का। मालिक बनकर विचार दिया, देना भी चाहिए, देते भी हैं। ऐसे नहीं कि मेरा माना नहीं गया, मेरी बात तो रखी नहीं गई, मेरा तो कोई ने सुना नहीं, अब तो मैं बस चुप, ऐसे नहीं करना है। इसको मौन नहीं कहा जाता है। हाँ, मालिक बन करके विचार दिया, आप समझो दस ने विचार दिया, अब दस का तो नहीं रखेंगे ना, दस में से पचास में से जिस बात में फायदा होगा वही बात रखी जाएंगी कि नहीं? ऐसे होगा ना कि नहीं? तो देने समय मालिक बन जाए और सुनने समय, रिजल्ट सुनने समय बालक बन जाए। तो बुद्धि समर्पण करना नहीं आता है, इसीलिए हाँ बुद्धि चलती रहती चलती रहती, जहाँ बुद्धि चलती रहेंगी तो क्या होगा बताओ? हाँ जरूर मौन रह ही नहीं सकेंगे फिर। और मौन रहने में विशेषताएं अपनी नहीं बतानी चाहिए, गुप्त रखनी चाहिए वरदान, लेकिन फिर भी अनुभव यही कहता है।
इक्यावन वर्ष से ईश्वरीय सेवा में समर्पित हुए हुए हैं, लेकिन सुबह चार बजे, साढ़े तीन बजे से लेकर आठ बजे तक जब तक मुरली पूरी हो तब तक पोरबंदर सेवा केंद्र पर सुबह सुबह में कोई बोलता ही नहीं है, कभी बोला नहीं है, बोलते भी नहीं है। और बाबा की सीजन में वहाँ तो रोज डेढ़ सौ, दो सौ, कभी तीन सौ हाँ भाई बहन आते हैं, रुकते हैं। रुकने के बाद रात्रि भोजन, सुबह का नाश्ता, दोपहर का भोजन लेकर जाते हैं। तो साढ़े तीन बजे हमें बनाना पड़ता है, तब वो सात बजे लेकर अपने आगे आगे स्थान पर जाते हैं, क्योंकि सोमनाथ, गांधी बापू का पोरबंदर, द्वारका देखने कई भाई बहन आते हैं, जहाँ यहाँ बाबा की सीज़न होती है। तो, तो इतनों का खाना बनाना होता है अमृत वाले, तो भी हम लोग बोलते नहीं हैं, कभी नहीं। और बाबा भी कहते हैं आप भी घर में भले रहते हो, अभ्यास करो। कौन सा अभ्यास? सुबह चार बजे से लेकर आठ बजे तक, जब तक अमृत वेला और मुरली पूरी ना हो तब तक हमें क्या नहीं करना है, आवाज़ नहीं करना है, बोलना नहीं है। यह व्रत लेना चाहिए, जड़ता नहीं है, व्रत माना जड़ता नहीं, लेकिन स्वाभाविक स्वभाव हमारा क्या होना चाहिए, एकदम शांत रहना चाहिए। शांत चित्त होंगे, शांत मन होंगे तो वायुमंडल कैसा रहेगा बताओ? शांति वाला रहेगा कि नहीं रहेगा ना? कोई आएगा तो अनुभव करेंगे कि यहाँ तो बहुत शांति लगी पड़ी है। और आजकल बाबा कहते हमें अंतवाहक शरीर द्वारा सेवा करनी है, चक्कर लगाना है सारे विश्व में। तो लाइट का शरीर हल्का फुल, हाँ भारी भारी नहीं। तो जबकि हमें अंतवाहक लाइट के शरीर द्वारा जबकि सेवा करने का भी समय है। वाणी की सेवा धीरे धीरे क्या हो रहा है, कहाँ जा नहीं रहे हैं, जा नहीं पाते हैं, जा नहीं सकते हैं, है कि नहीं अभी का समय? हाँ, तो अंतवाहक शरीर द्वारा, लाइट के शरीर द्वारा हमें सारे विश्व में भ्रमण करना है, शांति की किरणें पहुंचानी है।
दुखी अशांत बेचैन भटकती हुई आत्माओं को सारे सृष्टि के गोले पर बैठकर हमें उन्हें किरणें देनी है, शक्ति देनी है, तो कब दे सकेंगे? जब हम यहाँ देखो व्यक्त में रहते हुए भी, साकार शरीर में रहते हुए, साकार दुनिया में रहते हुए, कामकाज करते हुए, खाना है तो पकाना पड़ेगा, खाना है तो कमाना भी पड़ेगा, लेकिन सब कुछ करते हुए बाबा कहते हैं ना उपराम, हमारी बुद्धि अब घर तरफ ऊपर लगी रहनी चाहिए, ऊपर रहकर नीचे काम करे। तब बाबा कहते अवतार अवतरित समझ करके काम किया, और अवतार क्या होते हैं? ऊपर चले जाते, चले जाते हैं कि नहीं? तो ऐसे अभ्यास करने से, हाँ, अंतर्मुखता की धारणा करने से बाबा कहते हैं लाइट बनकर अनेकों की सेवा कर सकेंगे। और बाबा तो कई बार कहते कितने शांत रहो। मुरली में कहते बाबा रावण से भी कोई तीखा तुम्हारे सामने आ जाए, हाँ, रावण से भी कोई तीखा तुम्हारे सामने आ जाए तो भी तुम्हारी शांति भंग नहीं होनी चाहिए। सिखाता है बाबा, ट्रेनिंग देता है। कोई आकर के क्रोध करता है तुम उसके ऊपर क्या करो? फूल बरसाओ। याद आता है ना मुरली की बात कि नहीं? फूल बरसाओ तो स्थूल फूल की बात नहीं है। बाबा कहते तुम शांत रहो, तुम उस समय बाबा को इतना याद करो जो वो भी थोड़े समय में शांत हो जाए। बाबा कहते तुम दूसरे कमरे में चले जाओ। एक बार कोई ने अनुभव सुनाया था प्रेम बहन ने, प्रेम बहन को भी देखा नहीं होगा, वो भी तो साकार शरीर छोड़ करके हरिद्वार में रहते थे, कई सारे महामंडलेश्वरों की सेवा की है और बाबा के समय के थे, तो वो सुना रहे थे कि बाबा ने मुझे एक सेवा केंद्र पर भेजा, वहाँ कोई दो बहनें रहती होंगी, हाँ, आपस में संस्कार है ना सभी के, मुझे बहुत अच्छा अनुभव लगा सुनाया तो। तो कहा, दो बहनों का आपस में वार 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 लड़ाई झगड़ा होता रहे। अब डी सर्विस बहुत होती है ना आसपास वालों की, आवाज़ हमारा जाता, वो सुनते हैं। हाँ, तो बाबा ने मुझे भेजा, तो मैंने क्या किया, लड़ाई नहीं करो, लड़ो नहीं, ये तो मैंने कहा नहीं उन लोगों को। सेकंड सेकंड में झगड़ा, मिनट मिनट में झगड़ा हो जाए, संस्कार वश, कोई के कड़े संस्कार होते हैं ना। तो मैंने क्या किया, जब तक, जब उन्हों की झगड़ा हो, लड़ाई हो, तब जाकर के मैं बाबा की, उस समय तो बहुत साल पहले की बात है ना, तो उस समय तो बाबा के अपने भवन तो नहीं होते, नहीं थे, किराए पर मकान थे सभी। तो कहा जहाँ क्लासरूम छोटा सा था, वहाँ बाबा का फोटो तो रहता है। तो प्रेम बहन कहा मैं वार वार बाबा के सामने जाकर के योग में बैठ जाती थी। आठ दिन ऐसे किया, आठ दिन ऐसे चला, वो झगड़े वो योग में, वो झगड़े वो योग में। आठ दिन के बाद उन दो बहनों ने पूछा कि हम झगड़ते और आप इतनी शांति कहाँ से रखते, हमें भी नहीं कहते लड़ो नहीं, कहा नहीं आपने, और आपने आठ दिन तक इतनी शांति में रहे, तो हमें भी लगता है कि हम भी रह सकते हैं। तो कर्म करके दिखाया कि कैसे शांत रहना है, और शांति में ही तो क्या है, सुख। शांति ना हो, कई बार नहीं कहते कोई के पास बहुत धन होता है, बहुत धन, लेकिन शांति ना हो तो वह सुख क्या काम का। अगर शांति लगी रहे, शांति बनी रहे, तो धन का क्या होता है, सुख ले सकते हैं। इसीलिए हम सभी को क्या करना चाहिए, समय भी अब बहुत फास्ट तीव्र गति से जा रहा है, समय भी हमें सूचना दे रहा है कि अब समय अचानक कभी भी कुछ हो सकता, बदल सकता है। तो जबकि समय इतना समीप आ गया है, तो हम सभी को क्या करना चाहिए? हाँ, साइलेंस, अंडरग्राउंड, अंतर्मुख, अंतर्ध्यान, हमारी अपनी तपस्या के तरफ, प्रकृति के बीच में, प्रकृति रूपी गुफा में मैं आत्मा तपस्वी मूर्त हूँ। रोज यह संकल्प करना चाहिए कि भ्रुकुटी रूपी गुफा में मैं तपस्वी मूर्त आत्मा हूँ। अमृत वाले साढ़े तीन बजे उठकर ऐसे संकल्प करे, चार बजे उठकर, तो सारा दिन हमें वो तपस्या, वो बल तपस्या का बार बार देखो याद रहेगा और याद आएगा कि हमारा काम क्या है, अंडरग्राउंड रहना। बड़े बड़े साइंटिस्ट नई नई इन्वेंशन करते हैं, तो एक एक मा, एक एक साल, छः छः मास वो बोलते नहीं है, साइलेंस में, अपने इन्वेंशन में। तो हमें भी क्या करना है, स्वर्ग की स्थापना, राम राज्य की स्थापना करनी है, तो हमें भी कितना अंडरग्राउंड, कितना साइलेंस रहना पड़े। और साइलेंस शांति में रहने से, बाबा की याद में रहने से हमारे में दिनों दिन देखो दिव्यता आती जाती। बाबा मिसाल बताते हैं कि कई बार कोई सन्यासी ऐसे होते हैं जो शरीर छोड़ते तो चारों तरफ सन्नाटा हो जाता है, शांति हो जाती। तो हम तो उससे भी क्या है, बाबा के योगी बच्चे, हाँ, सर्वश्रेष्ठ है। तो क्या होना चाहिए हमारे आसपास, क्या होना चाहिए? कोई आए, कोई हमें देखे तो शांति का दान, सुख का दान देना ना पड़े, वह अपने आप अनुभव करके जाए। कम शब्द में बोलने से भी देखो, पहले पहले दादियाँ गुलाबी भाषा में बोलती थी और आसुरी वृत्तियों की आसुरी वृत्तियाँ बदल जाती थी। तो हम भी अंडरग्राउंड रहे, अपनी कमाई में रहे, शांत रहे, अंतर्मुखी रहे, इतनी दिव्य शक्तियाँ बढ़ती जाती है जो हम हमें भी अंत में यही काम करना होगा कि आसुरी वृत्ति वाले मनुष्य आए और उनको हम देखो बदल सके। इसीलिए शांत रहे और अतीन्द्रिय सुख का अनुभव देखो करते रहे। अच्छा, ड्रामा प्लान अनुसार साकार ब्रह्मा बाबा को देखने का, मिलने का चांस मिला हुआ था हमको। 67 में ज्ञान में चले, बहुत छोटी उम्र थी, तेरह साल की, और स्कूल कॉलेज की कुमारी आ रही थी। हमारी अपनी टीचर दमयंती दीदी थे अहमदाबाद के अंदर। सात दिन का क्लास पूरा किया, आप तेरह साल की आयु। समझे समझे कितना समझेंगे हम ज्ञान को। ज्ञान अच्छा लगता था, नया भी लगा। एक बात याद रह गई थी कि शिव बाबा प्यार का सागर है। एक बात अच्छी लगी, याद भी रह गई थी। और सात दिन के बाद जब ये वेदांती बहन, चंद्रिका बहन, हमारे पूर्णिमा बहन और दूसरी चार पांच कुमारियाँ थी, सात आ रही थी दमयंती दीदी लेकर के मधुबन में, तो मुझे भी बोला गया कि तुम चलेंगी। मैंने तो हाँ कहा। सात दिन के बाद साकार बाबा से मधुबन में यहाँ मिलना हुआ। साकार बाबा का प्रभाव इतना प्रभावशाली था, जो बात मत पूछो। मैं ब्रह्मा बाबा को देख करके ही ईश्वरीय ज्ञान में चल पड़ी। यहाँ आप सभी बहुत पद्मा पदम भाग्यशाली हो कि यह बाबा की वरदान भूमि, चरित्र भूमि, कर्म भूमि पर आपको पहली बार देखो भट्टी करने का चांस मिला है। तो साकार बाबा जब थे तो कहेंगे जो बच्चे ज्ञान में निकले वो डायरेक्ट रचना हो गई बाबा की। और उस साकार बाबा को अव्यक्त होने के बाद जो आए वो संकल्प की रचना। तो आप सभी, हम डायरेक्ट रचना हो गए और आप सभी संकल्प की रचना। लेकिन बाबा कहते हैं संकल्प की रचना भी कोई कम नहीं है। सुना, डायरेक्ट रचना तो है ही है, लेकिन संकल्प की रचना भी बहुत शक्तिशाली है। तो साकार बाबा को मिलने का चांस मिला। और जब यहाँ आ रहे थे भट्टी में, पांडव भवन की भट्टी में, पांडव भवन में तो बहुत बार आए हैं, बहुत बार अव्यक्त बाप दादा से मिलन मुलाकात भी हुई है। अब हम जब ज्ञान में चले तो बाबा हिस्ट्री हॉल था बस, और कुछ नहीं था।
सा, सामने वाले ट्रेनिंग क्लास जो रूम थे वो था। भंडारा टेलीफोन के बाजू में कमरा था, उसमें ही भंडारा था। भोजन करते थे तो जो पैसेज है उस पैसेज में ब्रह्मा ब्रह्मा भोजन करते थे। और बड़ा ब्रह्मा भोजन होता था तो बाबा हिस्ट्री हॉल में। दादियाँ, जानकी दादी हमारी लाइन में ही बैठकर ब्रह्मा भोजन देखो नीचे बैठकर करते थे। अभी तो कुर्सी आपको मिल गई है, हाँ, लेकिन उस समय नीचे क्लास बैठ कर के करते थे। तो जब आए तो बाबा की यहाँ पर आ रहे थे भट्टी में, तो मुझे जहाँ जहाँ ब्रह्मा बाबा ने वरदान दिए और जहाँ जहाँ मिलन मुलाकात हुई ब्रह्मा बाबा से, वो वो सारे स्थान आठ दिन पहले घूम रहे थे एकदम। यहाँ बाबा मिले थे ऐसे बोला, यहाँ बाबा मिले थे ऐसे बोला। तो जब हम मधुबन में पहुँचे तो पहले पहले हम नहीं अभी जाते हैं तैयार होकर के बाबा के कमरे में जाते हैं, हाँ, फिर भोजन करते। तो उस समय बाबा साकार में जब थे तो झोपड़ी में मिले, तो लाइन बंद सात कुमारियाँ खड़ी हो गई, वो सब पुराने थे, हाँ, एक एक डेढ़ साल से ज्ञान में चल रहे थे, और मैं तो सात दिन के बाद आई तुरंत। तो वो आगे, मैं लास्ट में छोटी, सबको बाबा दृष्टि दे रहे थे। फिर मेरे पर दृष्टि पड़ी बाबा की, तो मुझे सिखाया गया था ट्रेन में तोते की तरह कि साकार में बाबा जब मिलेंगे तो पूछेंगे बच्ची यहाँ क्यों आई हो। मुझे दमयंती दीदी पढ़ा रही थी, तो बोलना बाप दादा से मिलने। तो आई, दृष्टि सबको मिली, मेरे पर बाबा की दृष्टि पड़ी। बाबा ने तुरंत पूछा क्यों बच्ची यहाँ आई हो। अब सात दिन में क्या पता, पोपट को पढ़ाया गया, वो जवाब दिया फलक से कि बाप दादा से मिलने। बाबा ने दूसरा प्रश्न पूछा, बाप कहाँ है दादा कहाँ है। अब सात दिन के अंदर तो वो उत्तर तो नहीं आएगा, बाप कहाँ दादा कहाँ, कौन दादा कौन बाप। शिव बाबा का मालूम था, दृष्टि दी, मैं दृष्टि लेती रही, मैंने दूसरा जवाब दिया नहीं, आता नहीं था। लेकिन अनुभव हुआ साकर बाबा की दृष्टि से कि जैसे शिव बाबा शांति का सागर है, वैसे ब्रह्मा बाबा के नयनों द्वारा ऐसे लगा कि शांति का सागर मेरे पर एकदम उमट रहा है, एकदम शांति का सागर शिव बाबा ब्रह्मा के नयनों द्वारा शांति की दिव्य अनुभूति मैंने किया। अच्छा, पूरा हुआ दृष्टि। दूसरे दिन बाबा श्री हॉल में मुरली सुन रही थी, बाबा मुरली सुना रहे थे। मेरे लिए तो नया था मुरली, सात दिन के बाद मैं तो एक टीक से ध्यान से सुनती थी। और बाबा श्री हॉल साकार बाबा के समय आधा भी नहीं भरता था, आधा भी नहीं, इतने ही बाबा की हाँ बच्चे थे। तो दूसरी लाइन में हम बैठे थे ऐसे एकदम नजीक। तो मुरली जैसे पूरी हुई तो बाबा की दृष्टि मेरे पर पड़ी। तो बाबा ने कहा ये बच्ची एक टीक से मुरली सुनती है। बाबा के वरदान के शब्द ऐसे निकले, तब से लेकर आज तक मुझे कोई एक व्यक्ति को भी मुरली सुनानी होंगी ना तो अंदर से ऐसे नहीं होगा एक को क्या सुनाएंगे। जैसे क्लास चलता उसी रस से मैं एक को सुनाती हूँ। अभी तो कई बाबा के सभी घर में कई बच्चे आ रहे हैं सभी सेवा केंद्र पर, लेकिन उस समय बाबा के होते, बाबा के अव्यक्त होने के बाद भी देखो गिने चुने विद्यार्थी आते रहे आते रहे, एक को भी सुनानी पड़े। और, और सारे दिन में चार पांच बार सुनानी होंगी तो सुनाऊंगी, और कुछ बोलना मुझे नहीं आता है। कोई से बात करनी हो बहुत लंबी लंबी, omshanti नहीं आती है, करती भी नहीं हूँ। लेकिन पांच बार मुरली सुनानी हो तो बहुत मजा आता है, सुनाऊंगी रसपूर्वक, उसमें ही मजा है। कहने का भाव क्या है कि ज्ञान मुरली में और ज्ञान सुनाने में हमें रस होता है ना, तो व्यर्थ बातें हमारी बुद्धि में कभी आ ही नहीं सकती है, आती ही नहीं है। तो ऐसे बाबा ने कहा एक टीक से मुरली सुनती है। फिर गुरुवार था, गुरुवार के दिन साकार ब्रह्मा बाबा अपने हाथों से सभी बच्चों को भोग देते थे, अपने हाथों से। और उस समय प्लेट आदि नहीं थी कागज में, क्योंकि यज्ञ बहुत साधारण रीति से चलता था। तो मैंने भोग लिया। मैं एक साड़ी लेकर के गई थी, सुना, साड़ी लेकर के आई थी आबू में। गुरुवार के दिन मैंने साड़ी पहनी थी, छोटी थी मैं तो भी सभी पहनते थे तो मैंने भी पहनी। और वाइट साड़ी तो घर में रहती होती नहीं है, तो बाजू में से लेकर के आई। नर्स बहन वाइट पहनती है ना हॉस्पिटल में, तो उसने नई निकाल करके दिया, तो मैं लेकर के आई, मैंने पहनी। बाबा से भोग स्वीकार किया। भोग लेकर के मैं अपनी जगह पर बैठने गई। थोड़ा चार पांच लाइन के बाद मेरा नंबर था उस दिन, तो वहाँ मैं भूल गई बैठना। हाथ में भोग और बाबा को मैं वहाँ खड़ी खड़ी देखती रही, देखती रही। और बाबा का ध्यान मेरे सामने गया, तो बाबा ने वरदान मुख से बोले कि बच्ची की चलन देवता जैसी है। और फिर लास्ट दिन अनुभव सुनाना होता है, तो मुझे हिंदी बोलना तो आता नहीं था, तो मैंने दीदी दमयंती दीदी को कहा मैं अनुभव नहीं सुनाऊंगी, मुझे हिंदी बोलना नहीं आता है। तो कहते हैं बाबा आने के पहले अनुभव सुनाना होता है, फिर बाबा आते हैं और मुरली सुनाते रात्रि क्लास में। तो हम सभी का नंबर आ गया था सातों कुमारियों का सुनाना। दम-, दमयंती दीदी लास्ट में सुना रही थी। बाबा आए, आकर के रोज संदली पर बैठ जाते और उस दिन यहाँ आकर के खड़े रह गए बाबा हिस्ट्री हॉल में, दरवाजे के पास खड़े रह गए। सभा थोड़ी बड़ी थी, तो बाबा देखने लगे सभा को, मेरे पर ध्यान गया, बाबा मुझे ढूंढ रहा था, मेरे पर, मैं थोड़ी दूर बैठी थी, मेरे पर नजर गई बाबा की। तो बाबा ने बोला आओ बच्ची, आओ बच्ची, जैसे कहा, और मैं वहाँ से खड़ी होकर के चल कर के नहीं, बड़े बड़े जंप दे करके आ गई। बाबा भी बैठ गए संदली पर, मैं भी बैठ गई संदली पर, दूसरी संदली थी, बैठ गई। गुजराती में अनुभव सुनाना शुरू किया। सुनाते सुनाते फिर बाबा ने पूछा, मैंने कहा मैं शंकर की भक्ति करती हूँ। तो बाबा ने पूछा बीच में, भला बच्ची क्यों शंकर की भक्ति करती हो? मैंने कुछ जवाब नहीं दिया, मैं सुनाने लग गई। फिर बाबा ने पूछा नारायण बनना है या लक्ष्मी? बीच में अनुभव सुनाते हुए बाबा ने पूछा नारायण बनना है या लक्ष्मी? मैंने फलक से जवाब दिया कि बाबा मुझे नारायण बनना है।
कुछ समझ नहीं रही थी ज्ञान इतना, लेकिन उत्तर इतना दिया कि मुझे नारायण बनना है। ऐसे करते हुए हाँ बाबा ने लास्ट में जब उस उस समय तो सात दिन रहना होता था, लेकिन हम चार पाँच दिन रहे और फिर यहाँ से विदाई लिया। तो विदाई लेते हुए बाबा ने शब्द उच्चारण किए कि बच्ची इस संग में रहेंगी तो बहुत अच्छी ब्रह्मा कुमारी बनेंगी। तब से लेकर के अब तक कहेंगे। हमारी बड़ी दीदी थी, आप सभी ने नहीं देखा होगा, कोई कोई ने देखा हो तो भले। हाँ मनमोहिनी दीदी, मनमोहिनी भवन में रहते हो ना आप सभी, नीचे शांतिवन में। तो मनमोहिनी दीदी थी, उन्होंने भी एक बार कहा था, इन लोगों के संस्कार कभी ऊपर नीचे नहीं हुए हैं। तो बाबा के वरदान भरे शब्द हाँ सुनते आज तक भी याद है। और तब से लेकर के कोई से लड़ाई करना, कोई से अनबना होना, कोई से बोलना नहीं, ये हमें अविद्या है। जानते ही नहीं है कि ऐसा करना है। सभी के साथ परिवार मिला है, प्रभु परिवार मिला है और एक ही बार मिलता है सारे कल्प में। तो अणबनाव, लड़ाई झगड़ा, ईर्ष्या, द्वेष कभी हमें आता ही नहीं है करना, और इस करने में मजा भी नहीं है। आंतरिक सुख हमें अनुभव नहीं होता है। omshanti.
तो दीदी ने बहुत अच्छा क्लास कराया, हमने भी सुना, बाबा के अनुभव भी जोड़े। हाँ, तो अंतर्मुखी होने में सदा सुख ही सुख है। तो अभी दो दिन है ना आपके, अंतर्मुखी होके रहना है, है ना। तो दीदी का एक हाथ हिलाकर धन्यवाद करते हैं, शुक्रिया करते हैं, आभार मानते हैं।